ड्रीम 11 IPL 2020 खत्म हो चुका है लेकिन आप सभी को बता दू कि इस ते जूरी कुछ बरी बात जैसे कि किसको मिला परपल कैप, किसको मिला वरेंज कैप, कौन बना सबसे most valuable player इस सब के बारे में आप लोगों को जानकारी देंगे इसके वीडियो में तो जैसा कि आप लोगों को पता चली गया होगा कि मुंबई इंडियन्स बन चुकी है IPL 2020 के चैंपियन और पांच वी वार मुंबई इंडियन्स ने जीता है IPL का किताब लेकिन आप सबसे बरा सवाल यह है कि किसको मिला परफल कैप, किसको मिला ओरेंज कैप, कौन बना most valuable player आप सबी को बता दू कि किरिशको द्वाड़ा को मिला है परफल कैप, और आप सबी को बता दू कि उनको IPL 2020 के सीजन में 30 वीकेट मिले हैं, जो कि अभी तक के इतिहास के सबसे जादा है, अभी तक किसी भी परफल कैप जितने बहले गेंदबाज ने एक सीजन में 30 वहीं अगर बात करें इस ट्राइग रेट की तो इस ट्राइग रेट है 13.13 वहीं अगर हम बात करें ओरेंज के यानि की मस्ट रॉन नहीं द सीजन तो उनका किताब गया केल राहुल के नाम जो की इस टीजन में 670 रन बनाये थे वही केल राहुल का जो एवरेस था वो था 55.38 वहीं अगर हम बात करें स्ट्राइग रेट की तो अगर हम बात करें उनकी चोकों की तो इस पूरे सीजन में 58 चोके और 23 चखके केल राहुले लगाए थे और उनको मिल गया है और औरेंज सादू की जोफरा आर्चर ने गेंदबाजी करते हुए 20 विकेट जटके अपने टीम के लिए वहीं 175 डॉट बल डालने में सफल हुए है जिसके बाद उन्होंने 5 कैचेज भी पकड़े हैं और 10 छक्के भी लगाए हैं इस सीजन में तो उनको मिला है Most Valuable Player of the Season का किताब वही अगर हम बात करें इस सीजन की First Runner Up की तो First Runner Up के तोर पर दिली कैपिटल्स उभड़ी है इस सीजन पहली बार दिली कैपिटल्स ने IPL के हितियास में फाइनल खेला जिसमें हार के सामरा करना परा और पहले रनर अप के साथ उनको इस सीजन में 2020 के चैंपियन और रोहित सर्मा ने अपने खप्तानी में मुंबे इंडियंस को पांचवी बार ये ट्रोफी दिलाने में सफल हुए है और जो रोहित सर्मा याने की मुंबे इंडियंस के खप्तान थे उनको मिला 20 करोड का चेक और रोहित सर्मा के साथ साथ ही जो बहिला ज हैं डिली कैपिटल्स के कप्तान उनको मिला है बारा लाख पचास जार रुपे के चेक और जो रिकी पॉंटिंग है उनके कोच यानि की दिली कैपिटल्स की कोच उनको भी मिला है रॉनर ऑफ मोमेंटम पूरी टीम के और आप सभी को बता दू कि यह जो आई पेल का सेजन था यह UAE में खेला गया वहीं अगर हम बात करें प्लेयर आप दो मैच की तो ट्रेंट बोल्ड को दिया गया है प्लेयर आप दो मैच वहीं अगर हम बात करें इसमें सबसे इंडियन प्लेयर जो की अभी तक रॉनर अप या फिर किसी भी टीम से रहते हुए औरेंज के आप जी किया है वहीं अगर हम बात करें ऐसे टीम जो की पुइंट स्टेवल में एक नमर पर खत्म करें अपना सीजन और ट्रोफी चीते उसमें कूल अभी तक चार ही टीम है जिसमें ये कारडामा कर पाई है और तीन बार तो मुंबे इंडियन्स नहीं किया है और एक बार राजस्थान रोयल्स ने ये कारडामा करके दिखा चुके हैं इससे पहले तो अभर अल इस आईपियल की अगर बात करें तो मुंबे इंडियन्स की परफोमेंस बहुत ही सांधार रही और सभी टीमों के साथ जो उनका मुकाबला हुआ जो मुकाबला वो हारे भी वो बहुत ही नेट टू नेट का रहा और यही उकारण रहा कि मुंबे इंडियन्स इस साल की IPL की उइनर के रूप में उभरी और पांचवी बारिस किताब को अपने नाम कि तो मुंबे इंडियन्स की लिए बहुत ही सांधार सीजन रहा और आप लोग की स्टीम को सुपोर्ट कर रहे थे हमें कमेंट करके जरूर बताएगा और मुंबे इंडियन्स के जितने से आप लोग कि दना ज़्यादा खुस है एकसाइटेड है हैपी है या फिर आप लोगो को लाइक और सेर जरूर करें नमस्कार घन्यवाद